चिप्स, कुरकुरे या फिर स्नैक्स खाना किसको पसंद नहीं, इनकी बात आती है तो सभी के मुंह में पानी आ जाता है। तो गाइस, इसके लिए आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दो से तीन इंग्रेडिएंट्स में बनने वाले क्रिस्पी स्नैक्स या फिर कुरकुरे या फिर आप फिंगर्स बोल सकते हैं, जो खाने में काफ़ी टेस्टी लगते हैं और एकदम मसालेदार बनते हैं। ख़ास बात यह है, इन्हें बनाने के लिए हमें बाहर से कुछ खास इंग्रेडिएंट्स लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो सबके घर अवेलेबल होते हैं और आप इन्हें आसानी से बना के एंजॉय कर सकते हैं। और आप देख ही सकते हैं, देखने में काफ़ी टेस्टी, स्पाइसी और मसालेदार लग रहे हैं, जो आपके घर में सभी को काफ़ी पसंद आएंगे। तो आइए देख लेते हैं ये क्रिस्पी और टेस्टी से लगने वाले स्नैक कैसे बनाए जाते हैं। चावल के आटे के क्रिस्पी क्रिस्पी और स्पाइसी स्नैक्स बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस पर बर्तन रखेंगे। तो गाइज़, यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जब आप गैस पर बर्तन रखें तो फ्लेम को ऑन नहीं करना है। फिर इसमें ऐड कर देंगे आधा कप चावल का आटा। चावल का आटा इजीली मार्केट में मिल जाता है। और अगर गाइज़ आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको दूसरा मेथड बता देती हूँ जिससे आप आसानी से मेजरिंग कर सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना, इस तरीके से एक कटोरी ले लीजिए, उसे आधा चावल के आटे से फिल कर दीजिए। तो आपको इस तरीके से आधा कप चावल का आटा मिल जाएगा। और फिर इसमें ऐड कर देंगे दो चम्मच बेसन, साथ ही में इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो गाइज़, मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि जो मैंने मेज़रिंग किया है कॉर्नफ्लावर और बेसन का, वो मैंने इस तरीके की खाने वाली चम्मच से किया है। मैंने बेसन और कॉर्नफ्लावर को लेके और इस तरीके से लेबल कर दिया था। तो बस इस तरीके की चम्मच से आप इन दोनों का मेज़रमेंट कर सकते हैं। तो अब मैं सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने आपको सभी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बता दिया है, आपको इसमें मेजरिंग करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। और फिर इसमें मैं डालूँगी डेढ़ कप पानी। तो मेज़रमेंट का आपको ध्यान रखना है, डेढ़ कप पानी लेना है। और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने स्टार्टिंग में फ्लेम ऑन क्यों नहीं की थी, यानी कि गैस ऑन क्यों नहीं की थी। वो मैंने इसलिए ऑन नहीं की थी, अगर मैं स्टार्टिंग में ऑन कर देती गैस तो जब मैं इसमें पानी ऐड कर दी तो इसमें काफ़ी सारी गुठलियाँ आ जाती।
तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसे मिक्स करके ले लिया और आप देख सकते हैं एकदम स्मूथी घोल है वो बनके तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पर फ्लेम को ऑन कर लेंगे और फ्लेम को ऑन करने के बाद लो कर देंगे और लो करने के बाद इसे कंटिन्यू चलाना स्टार्ट कर देंगे। तो मैं यहाँ पर आपको परफेक्ट टाइमिंग बता देती हूँ। इसे इसी तरीके से चलाते हुए पाँच मिनट के लिए हमें इसे पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है, केवल पाँच मिनट के लिए ही चलाते हुए पका लेंगे। तो चलाते इसलिए रहना है कि अगर हम इसे चलाना बंद कर देंगे तो जो चावल का आटा है वो तले में लग जाएगा और साथ ही में इसमें गुठलियाँ आ जाएंगी। तो गाइज़ यहाँ पर इसे पकते पकते तीन मिनट हो गए हैं और मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये गाढ़ा होने लगा है। आप देख सकते हैं स्पैचुला में भी चिपकने लगा है और साथ ही में इसमें काफ़ी गाढ़ापन होने लगा है। तो बस इसी स्टेज पर हम इसे दो मिनट के लिए कंटिन्यू चलाते हुए और पका लेंगे। गाइज़ अगर आपने इस वीडियो को अभी लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दीजिए। तो यहाँ पर मैंने इसे टोटली पाँच मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है। ये काफ़ी अच्छे से थिक हो चुका है और अब मैं आपको टच करके दिखा देती हूँ कि ये हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। अगर आपको लगता है कि जो डो है वो हाथों में चिपक रहा है तो आप इसे एक मिनट के लिए और पका लीजिएगा। अब हमें क्या करना है कि यहाँ पर फ्लेम को बिल्कुल लो ही रखना है और लो फ्लेम पर इसे कवर करके स्टीम करेंगे पाँच मिनट के लिए। तो गाइज़ आपको ध्यान देना है, पहले मैंने जब इस लिक्विड को पकाया था तो उसमें पाँच मिनट दी थी और अब मैं पाँच मिनट के लिए इसे स्टीम कर रही हूँ। तो कर करेक्ट दस मिनट के लिए हमें इसे पकाना होता है। तो इस स्टेज पर बिल्कुल लो फ्लेम रखना है और इसे ऐसे ही कवर छोड़ देना है। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं और ये स्टीम हो चुका है। अब हम यहाँ पर फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए हल्का ठंडा कर लेंगे, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। अब हमने यहाँ पर इसे ठंडा करके ले लिया है और टच करके देख रहे हैं तो इस टाइम पर ये हल्का गर्म है। तो बस इस स्टेज पर अब हम इसके जो स्नैक्स हैं वो बना लेते हैं। तो स्नैक्स बनाने के लिए इसमें से थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन ले लेंगे और इसकी इस तरीके से छोटी सी बॉल बनाएंगे और बॉल बनाने के बाद इसे रोल कर देंगे इस तरीके से और इसकी पतली पतली फिंगर्स बना के तैयार करेंगे। तो ये बहुत ही इजी तरीके से बन जाती हैं। तो आप चाहें तो टेढ़ी मेढ़ी जैसी भी बना के तैयार कर सकते हैं। स्नैक चाहे जैसे भी हों, टेढ़े मेढ़े भी खाने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो सभी इसी तरीके से हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने पूरे डो की जो फिंगर्स हैं वो बना के ले ली हैं और मैं आपको दिखाती हूँ कि एक दूसरे में बिल्कुल भी चिपकती नहीं है। तो अब हम चलते हैं, इनको फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए गैस पर ऑयल रख दें और ऑयल को हाई गैस पर गर्म कर लें, यानी कि एकदम हाई गर्म होना चाहिए ऑयल तलने के लिए।
और फिर इसमें एक एक करके जो फिंगर हमने बना के तैयार की हैं वो ऐड कर दें। तो गाइज़ मैं यहाँ पर बता दूँ, अगर आप ऑयल को कम गर्म कर लेंगे तो जो आप फिंगर बनाएंगे वो फटना स्टार्ट हो जाएंगी और साथ ही में इनमें ऑयल भरना स्टार्ट हो जाएगा। और अगर आप परफेक्ट ऑयल गर्म करेंगे एकदम हाई तो आपकी फिंगर हैं वो अच्छे से क्रिस्पी बनेंगी और साथ ही में इनमें ऑयल भी नहीं जाएगा। तो सभी फिंगर ऐड कर दी हैं हमने। अब हम इन्हें ऐसे ही हाई फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई होने देंगे। जब ये चार से पाँच मिनट के बाद हल्की फ्राई हो जाएंगी तब हम इनके बीच में चम्मच चला देंगे और इन्हें ऐसे ही फ्राई होने देंगे दो मिनट के लिए और। तो गाइस फिंगर्स को फ्राई होते होते टोटल छः मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से फ्राई हो गई हैं। तो अब हम इन्हें झटपट से ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। तो आप देख ही सकते हैं अभी से काफ़ी क्रिस्पी और टेस्टी लग रही हैं खाने में, और जब हम इनके ऊपर मसाला कोट करेंगे उससे भी ये काफ़ी स्वादिष्ट हो जाती हैं। तो इसी तरीके से आगे के और भी बैच हैं वो हम फ्राई करके ले लेंगे। तो गाइज़ आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। ये आपको पक्का काफ़ी पसंद आएगी। नॉर्मली आप कुरकुरे या फिर चिप्स वगैरह लेके मार्केट से खाते हैं, लेकिन एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बिलीव नहीं करेंगे कि आपको ये कुरकुरे और चिप्स से भी ज़्यादा काफ़ी पसंद आएगी। तो गाइस बातों ही बातों में हमारे स्नैक्स हैं वो बनके तैयार हो चुके हैं और आप देख सकते हैं एकदम इक्वल फ्राई हुए हैं और साथ ही में काफ़ी टेस्टी लग रहे हैं। अब हम इन्हें झटपट से और भी स्पाइसी और मसालेदार बना लेते हैं। तो इसके लिए मैं इसमें डालूंगी टेस्ट के अकॉर्डिंग काला नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्ची पाउडर, आधा छोटा चम्मच अमचूर पाउडर और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
बाजे छोड़वे में बड़ी भूख है।
तो गाइज़ आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी अच्छी क्रिस्पीनेस की आवाज़ आ रही है जब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। तो अब तो आप वाकई ट्राई करना चाहेंगे इस क्रिस्पी से स्नैक्स को। और ख़ास बात यह है कि इसके लिए हमें कुछ ख़ास इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस क्रिस्पी और टेस्टी से लगने वाले स्नैक्स को। और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।